महराज कॉंग्रेश नेता निर्दिली चुनाओ लड़ने पर अडएक सांगली से ना मांगकर नहीं लिया वापस कॉंग्रेश नेताओं का विरूत थमने का नाम नहीं ले रहा है इस पीच खबर ये है कि महराज कॉंग्रेश के बागी विशाल पार्टिल ने निर्दिली प्रित्याशी के रूप में सांगली लोग सासीट से चनाओ लडने के अपने फैसले को वापस लेने को तयार नहीं है वेपार्टी नेतरतु के फैसले के खिलाफ चनाओ लडने जिद पर आडए रहे हैं उन्होंने 22 अप्रेल को अपना नामांकन वापस ने लिया जो नामांकन प्रिक्रिया का आखरी दिन था महाराश्ट की सांगली में 7 माई को मतान होका जबकि परिणाम 4 जून को घोशित किये जाएंगे विपक्षी महाविकास अघारी गठवन्दन का हिस्ता कॉंग्रिस और उद्धर ठाकरी के नेतरत वाली सिफसेना यूबीटी कई हफतों से सांगली सीट को लेकर खींचतान में चल रही थी अंतवे सिफसेना यूबीटी की पहलवान संद्रहार पार्टिल को अपना उमीदवार बनाया गया इसके बाद विशुजीत कदम ने पार्टि के केंद्री नेतरत्व को पत्र लिखकर विशाल पार्टिल को चनौल लड़ने के निमती देने के लिए सिफसेना यूबीटी पर दवाब बनाने को कहा लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ उनका प्रयास बेकार गया यूबीटी प्रित्यासी ने भी नाम नहीं लिया वापस साथी सबसेना UBT ने भी अपना उमीदवार वापस नहीं लिया मैंने एक सुतंतर उमीदवार की रूप में चनाव लड़ने का फैसला किया है पार्टल ने एक समधाता सम्मीलन को सम्भूधित करते हैं कहा कि मुझे कुछ वरिष नेताओं के फोन आयो और मुझे से अप्रनामांकर वापस लेनी के लिए कहा गया मेरी परिवार की सोधोसियों को प्रमुख पद देने का वादा किया गया मैं इन प्रस्तावों के लिए अभारी हूँ लेकिन यह संगर्स मेरा नहीं है यह जनता का है खुद को जनता का अशली उमीदवार को सब्सक्राइब करना ना भूलें